तो बच्चों केमिस्ट्री का lecture number two, chapter number two Hindi में है पूरा। mcq को सॉल्व करते हुए आ रहे हैं हम ल्यूसेंट के आपके डिमांड के अनुसार। आपकी डिमांड की इतनी बात रखी जाती है कि अगर आप हमसे कहेंगे ना सर ये इसके साथ साथ कुछ और भी शुरू कर दो, तो भाई आपकी डिमांड रही तो हम उसको भी शुरू कर देंगे। साइंस में आप मुझसे बताइएगा यार क्या करना है, मुझे बताओ, लाओ मैं आपके लिए बनाता हूँ। अगर आपको कोई अच्छी बुक लग रही है और आपको लग रहा है कि इसके mcq बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके हिसाब से बात कर रहा हूँ, मेरे हिसाब से तो बहुत कुछ है, आपके हिसाब से तो मैं उस बुक का सॉल्यूशन भी आपको कंप्लीट दे दूंगा एक एक क्वेश्चन का, जैसे मैं इसका देता हूँ। जब हमारा रिवीजन क्लासेस चलेंगे, सपोज that कोई वैकेंसी आ जाती है, उस वैकेंसी के क्वेश्चन सॉल्व करवाने, तो भाई वहाँ तब अलग लेवल से होगा, वहाँ इतना समझाया नहीं जाएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन और आंसर पर टिक चलेंगे। फिलहाल यहाँ तो आपको समझाना है क्योंकि यहाँ आपको कॉन्सेप्ट भी बताने हैं मुझे, तो यहाँ अच्छा लगना चाहिए आप लोगों को, अच्छा फील होना चाहिए आप लोगों को, चीज़ें आनी चाहिए, इसलिए यहाँ पर टाइम लगाते हैं। चलिएगा स्टार्ट करते हैं इस पर्टिकुलर लेक्चर नंबर टू को, चैप्टर नंबर टू। मैंने बताया था कि पिछला लेक्चर जो आपने देखा है, जिसने लेक्चर नंबर वन देखा तो भाई उसके लिए तो कुछ है ही नहीं है, वो तो कहेगा कि यार बस मुझसे सारे क्वेश्चन आते हैं, तो वो तभी कहेगा ना जब लेक्चर नंबर वन देख लेगा, क्योंकि लेक्चर नंबर वन में मैंने परमाणु सिद्धांत बताए थे डाल्टन का और रदरफोर्ड का, उन्हीं पे सारे क्वेश्चन बेस्ड हैं, तो ये वाले क्वेश्चन भी उन्हीं के ही कॉन्सेप्ट से हो जाएंगे। चलिएगा, पहली बात आती है क्वेश्चन नंबर इलेवन की, चैप्टर नंबर टू का। किसी पतली स्वर्ण पर्णिका, पर्णिका का मतलब होता है पन्नी, फॉइल से अल्फा कणों का प्रकीर्णन किसकी उपस्थिति का संकेत देता। कितनी बार क्वेश्चन पूछा गया, बौछार हो गई थी क्वेश्चनों की, जैसे अल्फा पार्टिकल की बौछार हुई वैसा क्वेश्चनों की बौछार हो गई। यहाँ अल्फा पार्टिकल तो है नहीं, क्वेश्चन ही है, तो क्वेश्चनों की बौछार कर लेते। तो बताओ अल्फा पार्टिकल का प्रकीर्णन, प्रकीर्णन का मतलब होता है स्कैटरिंग, फैलना, किसको बताता? देखो किसी परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉन होते हैं नहीं, किसी परमाणु के अंदर प्रोटॉन होते हैं नहीं, किसी परमाणु के केंद्र में धनावेशित नाभिक है, ये वाली बात, नाभिक है, न्यूक्लियस है किसी परमाणु के अंदर, इस चीज को तो रिप्रेजेंट करता है स्कैटरिंग। जो फैला था वो एक्चुअल में न्यूक्लियस की वजह से ही फैले थे अल्फा पार्टिकल। तो ये वाली बात आपको समझ में आनी चाहिए। पूरा परमाणविक मॉडल हमने समझ लिया था रदरफोर्ड का, जितना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है इतना समझा था, पूरे का मतलब ये है। नाभिक की खोज के लिए रदरफोर्ड ने जब धातु के पतले पत्र पर, पतले भी ध्यान रखना, अल्फा कणों की बौछार की, मैंने बताया था कि ये लोग अल्फा कणों की बौछार कर रहे हैं, तो हम किस चीज की बौछार कर रहे हैं, कॉन्सेप्ट की और क्वेश्चंस की। तो उन्होंने कहा कि जब अल्फा कणों की बौछार की, की गई है ना, पतले पत्र पर अल्फा कणों की बौछार की, तो अधिकांश अल्फा कण धातु की, धातु की पन्नी को बिना विक्षेपित किए पार करके चलेगा। ये वाली बात आप, मैंने आपको रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट से बताई नहीं थी कि मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल जो थे बिना डाइवर्जेंस के सीधे निकल गए। तो पहले ही हमारा ऑप्शन ठीक हो गया। अगला, नाभिक के धनावेशित, ओ हो हो पॉजिटिव, ठीक है, होने की खोज की थी। बताओ किसने की थी यार? रदरफोर्ड ही थे। अल्फा पार्टिकल जो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, अल्फा रे स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट, उसने ये प्रूफ कर दिया कि एटम के पास न्यूक्लियस होता है और उस न्यूक्लियस के अंदर ही पॉजिटिव चार्ज होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, एक परमाणु के तीन आधारभूत अवयव कौन से हैं? आधारभूत अवयव का मतलब है कि नाभिक, परमाणु की बात कर रहा तो परमाणु के अंदर न्यूक्लियस होता और न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते, तो इलेक्ट्रॉन तो बाहर घूमते और न्यूट्रॉन प्रोटॉन जो है दोनों न्यूक्लियस के अंदर रहते। अगर मैं आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन करूं, बताओ परमाणु के न्यूक्लियस में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो भाई इसका जवाब क्या है कि भाई न्यूक्लियस के अंदर इलेक्ट्रॉन होते ही नहीं है, न्यूक्लियस के अंदर इलेक्ट्रॉन नहीं होते, इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के बाहर रिवॉल्व करते हैं, न्यूक्लियस के अंदर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन रहते हैं। तो ये वाली बात खत्म हो गई। तो electron proton neutron, electron proton neutron होते हैं। अब देख लो कहाँ है ऐसा ऑप्शन, प्रोटॉन न्यूट्रॉन तथा आयन नहीं, इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन और प्रोटॉन, ऑप्शन नंबर बी। चलिएगा, ये भी एसएससी पूछ चुकी है। तो अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारी साइंस से क्या आपका कोई क्वेश्चन बच जाएगा? क्या एसएससी है ऐसा है कि जो साइंस हम पढ़ा रहे हैं उससे हटा करके क्वेश्चन देते? भाई नहीं हो सकता। बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज है हमारी, इसलिए इसको ज्वाइन करें, फ्री ऑफ कॉस्ट है। सबसे पहली बात तो ये कि अगर आपका क्वेश्चन रह जाए तो यार बता देना कि हमारा क्वेश्चन साइंस का ही रह गया, नहीं बता सकते क्योंकि सारे के सारे क्वेश्चन आप लगा कर आ जाएंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, परमाणु के नाभिक में निम्न कण होते हैं। नाभिक में क्या होते हैं? अभी आपको बताया था, नाभिक की बात पूछ रहा, न्यूक्लियस की, तो न्यूक्लियस के अंदर तो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। देख लो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन कहाँ, एनपी कहाँ है? प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन, प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन। जहां पर प्रोटॉन पर जो होता है वो पॉजिटिव चार्ज होता है, जबकि न्यूट्रॉन पर किसी तरह का कोई चार्ज नहीं होता, ये न्यूट्रल होता। क्या होता है ये? न्यूट्रल, उदासीन। चलिएगा अगला क्वेश्चन, परमाणु में कौन से मूल कण समान संख्या में स्थित होते हैं? अब देखो मूल कणों की बात कर रहा, समान संख्या में होने चाहिए परमाणु के अंदर। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आप जीप चला दो, जेड बराबर ई बराबर पी। परमाणु क्रमांक, इसे लिख दो परमाणु, जेड जो होता होता क्रमांक, परमाणु क्रमांक जिसको आप कहते हो एटॉमिक नंबर, ये बराबर होता है इलेक्ट्रॉनों की संख्या के, इलेक्ट्रॉनों की संख्या के। क्या नहीं होता क्या? परमाणु क्रमांक जो है इलेक्ट्रॉनों की संख्या को बताता, और जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने ही क्या होते हैं? प्रोटॉन। इसे मिटा करके सही करके लिख देता हूं, प्रोटॉनों की संख्या के, प्रोटॉनों की संख्या की संख्या के बराबर, के बराबर।
तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो होती है वो हमेशा प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होती है किसी भी उदासीन मॉलिक्यूल के अंदर, किसी भी उदासीन पार्टिकल के अंदर। जब भी आप बात करोगे इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की तो हमेशा उन दोनों की संख्या बराबर होंगी, तभी वो उदासीन हुआ होगा। तो जो जितने इलेक्ट्रॉन है इतने प्रोटॉन देख लो, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की बात हो गई कंप्लीट, यही होते हैं समान संख्या में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन एक अस्थायी कण है? मेरे हिसाब से तो भाई ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए नहीं कि भी ये एग्जाम में पूछा जाए, पूछा जाए या ना पूछा जाए कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन चीज जो आएगी समझने की वो आनी चाहिए, वो इंपॉर्टेंट है भाई, उसको समझना है आपको। निम्नलिखित में से कौन एक अस्थायी कण है? अस्थायी का मतलब क्या होता है? अनस्टेबल। अनस्टेबल। अब जहन में आएगा कि यार कौन सा अनस्टेबल होगा, इलेक्ट्रॉन होगा क्या, प्रोटॉन होगा क्या, न्यूट्रॉन होगा क्या, कौन सा अनस्टेबल होगा? तो अनस्टेबल क्वेश्चन के लिए यही मैंने इतनी बड़ी इतनी बड़ी चीज लिख रही है। क्या है देखो, एक्चुअल में जो इसमें अनस्टेबल है वो है न्यूट्रॉन। वो क्या है? न्यूट्रॉन। अच्छा ऐसा क्यों न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन क्यों नहीं? बता देता हूँ। पहली बात, न्यूट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर होता। न्यूट्रॉन कहाँ होता? न्यूक्लियस के अंदर होता। और मैंने आपको बताया था पिछले वाले लेक्चर में, लेक्चर नंबर वन चैप्टर नंबर टू के, तो मैंने ये बताया था कि न्यूक्लियस के अंदर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का रेशो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर रेशो ये गड़बड़ा जाता है ना तो गाइस, तो न्यूक्लियस के अंदर अनस्टेबिलिटी आ जाती है। और जब न्यू, न्यूक्लियस के अंदर अनस्टेबिलिटी आ जाए तो न्यूक्लियस अपने अंदर से अल्फा बीटा गामा रेज या फिर इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन प्रोटॉन में, प्रोटॉन न्यूट्रॉन में ट्रांजिशन करना शुरू कर देते हैं। ऐसा करके वो अपने आप को स्थायी बनाते हैं, ऐसा करके अपने आप को वो स्थायी बना लेते हैं, स्थायी बन जाते हैं। तो ये कब हुआ? जब न्यूट्रॉनों का और प्रोटॉनों के रेशो में गड़बड़ी आ गई। न्यूट्रॉन और प्रोटॉनों की संख्या की बात करते हैं, रेशो तो उन दोनों का साथ में बोला जाता। तो यही बात है कि भाई न्यूट्रॉन जो होता है ना एक्चुअल में वो प्रोटॉन में कन्वर्ट हो जाता है न्यूक्लियस के अंदर। न्यूक्लियस के अंदर जब न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट होगा तब एक, तब एक यहाँ बात ध्यान रखें, तब एक इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से निकलेगा। अब आप कहोगे न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन निकल जाता है, मैं कहूंगा हाँ बिल्कुल निकल जाता। एक इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से निकलेगा जिसको हम कहते हैं बीटा कण। और आपको पता है अल्फा बीटा गामा कण किस फिनोमिना में बाहर निकलते हैं? रेडियो एक्टिविटी में। तो ये वाली बात आपको मैंने अभी समझाई थी। जब इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से बाहर निकलेगा बीटा कण की फॉर्म में, तभी एक एंटी न्यूट्रिनो फॉर्म हो जाएगा। खैर ये एंटी न्यूट्रिनो वाली बात बात करते हैं, फिलहाल हम ये जान लेते हैं कि न्यूक्लियस के अंदर अनस्टेबल जो एलिमेंट, एलिमेंट नहीं पार्टिकल है, फंडामेंटल पार्टिकल, वो है न्यूट्रॉन। जब अनस्टेबिलिटी आती है तो न्यूट्रॉन चेंज हो जाता है प्रोटॉन में। बैलेंसिंग के लिए एक बीटा पार्टिकल निकल जाता है न्यूक्लियस से, ताकि पूरा का पूरा सिस्टम बैलेंस रहे। तो वही बात मैंने लिख रखी है, जब एक अस्थिर नाभिक में प्रोटॉनों की तुलना में अधिक न्यूट्रॉन होते हैं, देखो न्यूट्रॉन अधिक हो गए, एन अपॉन पी की बात कर रहे हैं, ये एक से ज्यादा हो गया तो अनस्टेबल।
अनस्टेबल। ये स्टेबल कब होता है? जब N upon P is equal to कितना हो, वन के बराबर। न्यूट्रॉनों की संख्या प्रोटॉनों की संख्या के बराबर हो तब जाकर ये स्टेबल होता है। लेकिन अगर न्यूट्रॉन ज़्यादा है प्रोटॉन से, तब क्या होता है, न्यूट्रॉन प्रोटॉन में कन्वर्ट होता है, वही बात। तब एक न्यूट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करके, इलेक्ट्रॉनों को उत्सर्जित करके एक प्रोटॉन में बदल जाता है। इस उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन को बीटा कण कहा जाता है और प्रक्रिया को बीटा उत्सर्जन के रूप में जाना जाता है। मैंने आपको ये पूरी बात बता दी थी ओरली, लिख भी दिया, आप लोग देख भी लेना, ठीक है। तो इसका जो जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा न्यूट्रॉन। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक आवेश रहित कण है? आवेश रहित का मतलब होता है जिस पर किसी तरह का कोई आवेश नहीं पाया जाता, ये आपको अच्छे से पता। कौन सा है जिस पर कोई आवेश नहीं पाया जाता? वो है न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन एन से स्टार्ट होता है और एन फोर क्या होता है? न्यूट्रल, एन फोर न्यूट्रल। तो न्यूट्रॉन ही है जो क्या है, न्यूट्रल है। देख लो कौन सा न्यूट्रॉन, ये रहा। अगले की बात कर लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी तत्व के परमाणु क्रमांक को सबसे सही निर्धारित करता? परमाणु क्रमांक अभी बताया था कुछ देर पहले, Z बराबर E बराबर P। प्रोटॉनों की संख्या भी परमाणु क्रमांक को बता देती है, जबकि इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी परमाणु क्रमांक को बता देती है। तो बताओ कौन सी कौन सी कौन सी कौन सी निम्नलिखित में कौन सा एक किसी तत्व के परमाणु क्रमांक को सबसे सही निर्धारित करता? तो प्रोटॉनों की संख्या, ये बात बिल्कुल सही है। आयनों की संख्या से कोई मतलब नहीं, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉनों की संख्या। हाँ ये वाली भी बात कह सकते हैं, जब दोनों ही दे रखे हैं तो इसे काट दो। प्रोटॉनों और इलेक्ट्रॉनों की संख्या बता रखा था ना यहाँ, इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर होती है प्रोटॉनों की संख्या के, और ये परमाणु क्रमांक को भी प्रदर्शित करते हैं। अगर हाँ ऐसा ना दे रखा होता तब तो मेरा आंसर ओवरऑल यही ठीक हो जाता, लेकिन उन्होंने कह रखा है कि भाई प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉनों की संख्या दोनों ऑप्शन दोनों दे रखे, तो ये मेरे लिए आंसर हो जाएगा, क्योंकि प्रोटॉनों की संख्या ये भी परमाणु क्रमांक को बताती है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या ये भी परमाणु क्रमांक को बताती है। प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन के बराबर इसलिए होते हैं क्योंकि परमाणु क्या होता है, उदासीन। क्या होता है? उदासीन। इसलिए उदासीनता के लिए, उदासीनता के लिए इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होनी चाहिए। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है ये, आई होप आपको चीजें समझ में आ रही होंगी। वर्ष अट्ठारह सत्तानवे में इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? आपको बताना इलेक्ट्रॉन की खोज, इलेक्ट्रॉन की खोज ईंट से याद कर लो, थॉमसन ने की थी। किसने की थी? थॉमसन ने। इन्होंने तभी तो बताया कि भाई परमाणु जो होते हैं वो उदासीन होते हैं, तो ये हुई थी सर जे जे थॉमसन के थ्रू। तो ये यहाँ खत्म हो गया। मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिसमें आपको इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की खोजों के बारे में पता लगेगा। ये भी बताऊंगा कि वास्तव में प्रोटॉन की खोज क्या गोल्डस्टीन ने की थी, प्रोटॉन की खोज, या फिर रदरफोर्ड ने की थी। ये बहुत बच्चों का कंफ्यूजिंग वाला क्वेश्चन है कि प्रोटॉन पॉजिटिव है, गोल्डस्टीन ने रिसर्च की थी, प्रोटॉन पॉजिटिव है भाई इसकी तो रदरफोर्ड ने खोज की थी। अगर आप लोगों को पता तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि किसने खोज की थी प्रोटॉन की।
उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरह की मज़ेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।